गुर्मानिक बच्चो जितने भी क्लास टेट के स्टुडेंट्स है आज हम लोगो फिजिक्स के चेप्टर टेट पढ़ाने वाद हैं ठीक है चेप्टर का नाम है प्रकास परावर्टर तथा अपवर्टर इसमें होता है सबसे पहले हम लोग प्रकास के बारे में कुछ जान जैसे कि अगर हम लोग जानने से पहले अगर हम लोग किसी भी चीश को देखते हैं तो देखने के लिए अंकों के साथ असाथ हम लोगो प्रकास की बीज़वत होती है यो कि आप खुछ से इमेजिन करिए या कुछ से कल्ब ना करिए कि अगर इस रूम से प्रकास को हटा द देखते हैं कि इस की बाuz से कुछ आख है और इसमार पश्जान रखना है कि प्रकास सदेव , शीधी रेका पे चलती है मतलब क्या कि वो कहीं पे भी यह जली को कहा, प्रकात किरन कहा था, प्रकात tensor कर लेक। इस परत को हम प्रकात किरन कहते हैं, फार चूटर कम कहा था तो आपको या लगता है, जोटकी होशाक, एक्जाम में पूछ सकता है uniform अब यहां पर आता है स्टेक्टर का नामे प्रकास तो बता दिये अब आता है प्रकास का परावर्चन कता कहоновuit तो परावर्चन का मतलब होता है कि क्या यहां में देखें लिखा हुआ कि अगर प्रकास की रख किसी अपारण से माध्याप से यह चमकदार प्रिष्ट से तक्राप और वापस लोटने की हटना तो प्रकास का करावरतन कहलाता है मतलब क्या कि अगर हम इस दिवार का ही बात कि रती क्या है अब आदर से मतलब क्या है कि हमको इस पार से उस पार नजर ना आए खीक है यह फिर ऐसा भी हो सकते हैं चमकदार प्रिष्ट मतलब कि आप उपने घर का एड़क देख सकते हैं यह जो अश्कील का चमच होता उसको देख सकते हैं वो क्या एक चमकदार प्रिष्ट है जैसे कि अगर हम लोग किसी सुनार के दुकार में जाते हैं, तो हम लोग देखेंगे कि ज्वेलदी के दुकार में क्या होता है, चीजे रखी हुई होती है, मगर हम लोग को नजर आता है, बीट में सीसा होता है, और फिर भी हम लोग को नजर आता है, उसको हम लोग प्रकास क प्रकास का अपवर्टन कहता है, ठीक है? देखें, यहां के लिखावज, जब प्रकास किसी पारदर्शी मादियां में प्रवेश्च करते हैं, इसको हम लोग प्रकास का अपवर्टन कहता है, जैसे कि अगर स्वक्ष पानी में, मेरे खर के गलाज में कोई शिक्का डूब जा जाता है, आता है कि नहीं आता है, तो फुसर के एक और पारदर्शी मादियां होता है, ठीक है? और इसके आगर आप लोग आप शुरेंगें